नमस्कार, आप देख रहे हैं News World India, आपके साथ मैं हूं काजोल नारायण। शुरुआत करेंगे खबरों की। uttar pradesh में विधानसभा चुनाव से पहले बहुजन समाज पार्टी की सुप्रीमो मायावती ने बड़ा ऐलान कर दिया है। उन्होंने मऊ से पार्टी के विधायक मुख्तार अंसारी का टिकट काटते हुए कहा है कि चुनाव में बी एस पी किसी बाहुबली या माफिया को टिकट नहीं देगी। मऊ सीट से अब पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष भीम राजभर चुनाव लड़ेंगे। मायावती ने ट्वीट करते हुए कहा कि बी एस पी का आगामी यू पी विधानसभा चुनाव में ये प्रयास होगा कि किसी भी बाहुबली और माफिया को पार्टी से चुनाव ना लड़ाया जाए। इसके मद्देनजर ही आजमगढ़ मंडल की मऊ विधानसभा सीट से अब मुख्तार अंसारी का नहीं बल्कि यू पी के बी एस पी स्टेट अध्यक्ष भीम राजभर के नाम को फाइनल किया गया है। इसके साथ ही मायावती ने साफ सुथरी छवि के उम्मीदवारों को टिकट में प्राथमिकता देने के निर्देश दिए हैं। मायावती ने अगले ट्वीट में कहा कि जनता की कसौटी और उनकी उम्मीदों पर खरा उतरने के प्रयासों के तहत ही लिए गए इस निर्णय के परिणाम स्वरूप पार्टी प्रभारियों से अपील है कि वे पार्टी उम्मीदवारों का चयन करते समय इस बात का खास ध्यान रखें ताकि सरकार बनने पर ऐसे तत्वों के विरुद्ध सख्त कार्रवाई करने में कोई दिक्कत ना हो। वहीं एक और ट्वीट में बी एस पी सुप्रीमो मायावती ने कहा है कि यह बी एस पी का संकल्प कानून द्वारा कानून का राज के साथ ही यू पी की तस्वीर को अब बदल देने का है, ताकि प्रदेश और देश ही नहीं बल्कि बच्चा बच्चा कहे कि सरकार हो तो बहन जी की सर्वजन हिताय और सर्वजन सुखाय जैसी। उन्होंने लिखा कि बी एस पी जो कहती है वो करके भी दिखाती है, यही पार्टी की सही पहचान भी है। वहीं मायावती ने ऐलान किया है कि वो काफी अहम है। क्या है मुख्तार अंसारी का इतिहास, वो इस रिपोर्ट में आप देखेंगे।
कौन है माफिया मुख्तार अंसारी? मुख्तार अंसारी एक भारतीय माफिया डॉन और uttar pradesh के राजनेता हैं। अंसारी मऊ निर्वाचन क्षेत्र से विधानसभा के सदस्य के रूप में रिकॉर्ड पांच बार विधायक चुने गए हैं। वह कई अपराधों सहित कृष्णानंद राय हत्या के मामले में मुख्य आरोपी थे, लेकिन अंसारी को दोषी नहीं ठहराया गया। अंसारी ने बहुजन समाज पार्टी के एक उम्मीदवार के रूप में अपना पहला विधानसभा चुनाव जीता और अगले दो भी, जिसमें एक स्वतंत्र के रूप में दो हज़ार सात में अंसारी बसपा में शामिल हो गए और दो हज़ार नौ के लोकसभा चुनाव में चुनाव लड़ा, लेकिन असफलता हाथ लगी, जिसके बाद बसपा ने दो हज़ार दस में उन्हें आपराधिक गतिविधियों के कारण पार्टी से निष्कासित कर दिया। बाद में उन्होंने अपने भाइयों के साथ अपनी पार्टी कौमी एकता दल का गठन किया। वह uttar pradesh विधायी विधानसभा चुनाव दो हज़ार बारह में मऊ सीट से विधायक चुने गए। दो हज़ार सत्रह में बसपा के साथ कौमी एकता दल को विलय कर लिया और बसपा उम्मीदवार के रूप में विधानसभा चुनाव में पांचवी बार विधायक के रूप में चुने गए।
परिवार का गौरवशाली इतिहास सिर्फ डर की वजह से नहीं बल्कि काम की वजह से भी इलाके के गरीब गुरबों में मुख्तार अंसारी के परिवार का सम्मान है। मगर आप में से शायद कम लोगों को ही पता हो कि मऊ में अंसारी परिवार की इस इज्जत की एक वजह और है, और वो है इस खानदान का गौरवशाली इतिहास। खानदानी रसूख की जो तारीख इस घराने की है वैसी शायद ही पूर्वांचल के किसी खानदान की हो। बाहुबली मुख्तार अंसारी के दादा डॉक्टर मुख्तार अहमद अंसारी स्वतंत्रता संग्राम आंदोलन के दौरान उन्नीस सौ छब्बीस से लेकर उन्नीस सौ सत्ताईस में इंडियन नेशनल कांग्रेस के अध्यक्ष रहे और वो गांधी जी के बेहद करीबी माने जाते थे। उनकी याद में दिल्ली की एक रोड का नाम उनके नाम पर है। नाना थे नवशेरा युद्ध के नायक। मुख्तार अंसारी के दादा की तरह नाना भी नामचीन हस्तियों में से एक थे। शायद कम ही लोग जानते हैं कि महावीर चक्र विजेता ब्रिगेडियर उस्मान मुख्तार अंसारी के नाना थे, जिन्होंने सैंतालीस की जंग में न सिर्फ भारतीय सेना की तरफ से नवशेरा की लड़ाई लड़ी बल्कि हिंदुस्तान को जीत भी दिलाई। हालांकि वो खुद इस जंग में हिंदुस्तान के लिए शहीद हो गए थे। पिता थे बड़े नेता तो चाचा रहे उपराष्ट्रपति। खानदान की इसी विरासत को मुख्तार के पिता सुबहान उल्लाह अंसारी ने आगे बढ़ाया। कम्युनिस्ट नेता होने के अलावा अपनी साफ सुथरी छवि की वजह से सुबहान उल्लाह अंसारी को उन्नीस सौ इकहत्तर के नगरपालिका चुनाव में निर्विरोध चुना गया था। इतना ही नहीं, भारत के पिछले उपराष्ट्रपति हामिद अंसारी भी मुख्तार के रिश्ते में चाचा लगते हैं। तीस जून उन्नीस सौ तिरसठ को uttar pradesh के गाजीपुर जिले के मोहम्मदाबाद गांव में मुख्तार अंसारी का जन्म हुआ। बाहुबली मुख्तार अंसारी के परिवार का इतिहास काफी अच्छा रहा है। मुख्तार अंसारी के पिता सुबहान उल्लाह अंसारी कम्युनिस्ट नेता थे। मऊ विधानसभा सीट से पांचवी बार विधायक मुख्तार अंसारी पहली बार उन्नीस सौ छियानवे में बसपा के टिकट पर जीतकर विधानसभा पहुंचे थे और फिर दो हज़ार दो, दो हज़ार सात, दो हज़ार बारह और फिर दो हज़ार सत्रह में भी मऊ से जीत हासिल की। इनमें से आखिरी तीन चुनाव उन्होंने देश की अलग-अलग जेलों में बंद रहते हुए लड़े। अंसारी बंधुओं ने दो हज़ार बारह में अपनी राजनीतिक पार्टी कौमी एकता दल बनाई थी। जब क्राइम की दुनिया में पहली बार सामने आया मुख्तार का नाम। साल उन्नीस सौ अट्ठासी में पहली बार मुख्तार अंसारी का नाम क्राइम की दुनिया में आया था, जहां मंडी परिषद की ठेकेदारी को लेकर लोकल ठेकेदार सच्चिदानंद राय की हत्या के मामले में मुख्तार का नाम सामने आया। इसी दौरान त्रिभुवन सिंह के कांस्टेबल भाई राजेंद्र सिंह की हत्या बनारस में कर दी गई और इसमें भी मुख्तार का ही नाम सामने आया। माफिया डॉन ब्रजेश सिंह से थी दुश्मनी।
इसके बाद साल उन्नीस सौ नब्बे में गाजीपुर जिले के तमाम सरकारी ठेकों पर ब्रजेश सिंह गैंग ने कब्जा जमाना शुरू कर दिया। अपने काम को बनाए रखने के लिए मुख्तार अंसारी के गिरोह से उनका सामना हुआ। यहीं से ब्रजेश सिंह के साथ मुख्तार अंसारी की दुश्मनी की शुरुआत हो गई। फिर उन्नीस सौ इक्यानवे में चंदौली में मुख्तार पुलिस की पकड़ में आया, लेकिन आरोप है कि रास्ते में दो पुलिस वालों को गोली मारकर वो फरार हो गया। इसके बाद मुख्तार अंसारी ने सरकारी ठेके, शराब के ठेके, कोयले के काले कारोबार को बाहर रहकर हैंडल करना शुरू कर दिया। जिसके बाद साल उन्नीस सौ छियानवे में ए एस पी उदय शंकर पर हुए जानलेवा हमले में एक बार फिर मुख्तार अंसारी का नाम सुर्खियों में आया। फिर साल उन्नीस सौ छियानवे में मुख्तार पहली बार विधायक बना और फिर उन्होंने ब्रजेश सिंह की सत्ता को हिलाना शुरू कर दिया। और फिर आया साल उन्नीस सौ सत्तानवे। ये वो साल था जब पूर्वांचल के सबसे बड़े कोयला व्यवसायी रुंगटा के अपहरण के बाद मुख्तार अंसारी का नाम क्राइम की दुनिया में पूरे देश में छा गया। आरोप है कि दो हज़ार दो में ब्रजेश सिंह ने मुख्तार अंसारी के काफिले पर हमला कराया था। इसमें मुख्तार के तीन लोग मारे गए थे। इस हमले में ब्रजेश सिंह भी घायल हो गए थे और इसके बाद मुख्तार अंसारी पूर्वांचल में अकेले गैंग लीडर बनकर उभरा। दो हज़ार पाँच से है जेल में बंद। महीना अक्टूबर साल दो हज़ार पाँच, मऊ जिले में हिंसा भड़की। इसके बाद विधायक पर कई आरोप लगे, हालांकि वो सभी खारिज कर दिए गए। उसी दौरान उन्होंने गाजीपुर पुलिस के सामने आत्मसमर्पण भी कर दिया और तभी से वो जेल में बंद हैं। वहीं इसी दौरान मुख्तार के भाई अफजल अंसारी कृष्णानंद राय से चुनाव हार गए। मुख्तार पर एक आरोप ये भी है कि उन्होंने शार्प शूटर मुन्ना बजरंगी और अतिकुर रहमान उर्फ बाबू की मदद से पांच साथियों सहित कृष्णानंद राय की हत्या करवा दी और फिर दो हज़ार दस में अंसारी पर राम सिंह मौर्य की हत्या का भी आरोप लगा। बता दें, राम सिंह मौर्य मन्नत सिंह नामक एक स्थानीय ठेकेदार की हत्या का गवाह था, जिसके बाद दो हज़ार दस में मुख्तार और उनके दोनों भाइयों को बसपा ने निष्कासित कर दिया। क्या था कृष्णानंद राय मर्डर केस? साल दो हज़ार पाँच में मुख्तार अंसारी जेल में बंद था। इसी दौरान बी जे पी विधायक कृष्णानंद राय को उनके पांच साथियों सहित सरेआम गोली मारकर उनकी हत्या कर दी गई। हमलावरों ने छह ए के सैंतालीस राइफलों से चार सौ से ज्यादा गोलियां चलाई। मारे गए लोगों के शरीर से छियासठ गोलियां बरामद की गई थी। इस हमले का एक महत्वपूर्ण गवाह शशिकांत राय दो हज़ार छह में रहस्यमयी परिस्थितियों में मृत पाया गया था।
उसने कृष्णानंद राय के काफिले पर हमला करने वालों में से अंसारी और बजरंगी के निशानेबाजों अंगद राय और गोरा राय को पहचान लिया था। कृष्णानंद राय की हत्या के बाद मुख्तार अंसारी का दुश्मन ब्रजेश सिंह गाजीपुर मऊ क्षेत्र से भाग निकला, जिसे दो हज़ार आठ में उड़ीसा से गिरफ्तार किया गया था। दो हज़ार आठ में मुख्तार अंसारी को हत्या के एक मामले में एक गवाह धर्मेंद्र सिंह पर हमले का आरोपी बनाया गया था। इसके बाद साल दो हज़ार बारह में महाराष्ट्र सरकार ने मुख्तार पर मकोका लगाया। उनके खिलाफ हत्या, अपहरण, फिरौती जैसे कई आपराधिक मामले दर्ज हैं। मुख्तार की हत्या के लिए दी गई थी छह करोड़ की सुपारी। मुख्तार अंसारी की हत्या के लिए ब्रजेश सिंह ने लंबू शर्मा को छह करोड़ रुपए की सुपारी दी थी। इसका खुलासा साल दो हज़ार चौदह में लंबू शर्मा की गिरफ्तारी के बाद हुआ। इसके बाद से जेल में अंसारी की सुरक्षा बढ़ा दी गई थी। बीते सत्रह सालों से जेल की सलाखों के पीछे है माफिया डॉन। माफिया डॉन बीते सत्रह सालों से जेल की सलाखों के पीछे बंद है। मर्डर, किडनैपिंग और एक्सटॉर्शन जैसी दर्जनों संगीन वारदातों के आरोप में मुख्तार अंसारी के खिलाफ चालीस से ज्यादा मुकदमे दर्ज हैं। फिर भी दबंगई इतनी है कि जेल में रहते हुए भी न सिर्फ चुनाव जीतते हैं बल्कि अपने गैंग को भी चलाते हैं। दो हज़ार पाँच में मुख्तार अंसारी पर मऊ में अपना गैंग चलाते हैं। Bureau report, News World India.
Agra के शाहगंज बाजार स्थित एक रेडीमेड एम्पोरियम में भीषण आग लग गई। वहीं मामले में शॉर्ट सर्किट से आग लगने का अंदेशा लगाया जा रहा है। आग लगने की इस घटना में एम्पोरियम का लाखों रुपए का सामान जलकर खाक हो गया। जिले के शाहगंज बाजार के रुचि रेडीमेड एम्पोरियम का यह पूरा मामला बताया जा रहा है। आगरा की तस्वीरें आप देख रहे हैं, जहां पर भीषण आग लगने से कपड़ा एम्पोरियम में लाखों का नुकसान बताया जा रहा है। अंदाजा लगाया जा रहा है कि शॉर्ट सर्किट की वजह से ये भीषण आग लगी। देखते ही देखते पूरा एम्पोरियम जलकर राख हो गया। सूचना मिलते ही फायर ब्रिगेड भी मौके पर पहुंची और कड़ी मशक्कत के बाद आग पर काबू पाया है। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ का पशुपालन का ड्रीम प्रोजेक्ट पशुपालन अधिकारियों की लापरवाही के चलते फ्लॉप होता नजर आ रहा है। बता दें कि बस्ती जिले के रामनौतोफिर गौशाला में तीन दिन में चार गायों की जान जा चुकी है। वहीं मामले में चिकित्सकों का कहना है कि इन गायों की मौत गंदा पानी पीने के चलते हुई। वहीं मामले में उप जिला अधिकारी हरैया सुखबीर सिंह ने गौशाला का निरीक्षण किया। इस दौरान उन्होंने कहा कि तत्काल गौशाला की साफ सफाई कर गौशाला को सुचारू रूप से चलाया जाएगा और गंदा पानी यहां से निकालकर बाहर किया जाएगा।
वहीं मामले में सिस्टम पर भी सवाल उठ रहे हैं कि आखिरकार इन गायों का मौत का जिम्मेदार आखिर कौन है। बता दें कि बस्ती जिले के दुबोलिया ब्लॉक के रामनाथोफिर गांव में वृद्ध गौशाला संरक्षण केंद्र दो हज़ार उन्नीस में एक करोड़ बीस लाख की लागत से तैयार किया गया था, लेकिन तस्वीरें आप देख सकते हैं कि एक करोड़ की लागत से गौशाला तैयार की गई है, लेकिन यहां पर हालात बद से बदतर हैं। गौशालाओं में पानी घुटनों तक भरा हुआ है, कई गौवंशों की जान जा चुकी है, लेकिन इस ओर अधिकारियों का ध्यान नहीं जा रहा है। वहीं गंदा पानी पीने से पशुओं की जान जा रही है। तस्वीरें आप देख रहे हैं जो वहां पर पानी भरा है, इसमें बरसात का पानी भी मिल गया है। ऐसे में नदी नालों का पानी भी यहां पहुंच रहा है, वही पानी गाय और गौवंश पी रहे हैं, ऐसे में उनकी जान जा रही है। बस्ती की तस्वीरें आप देख रहे हैं। सी एम का ड्रीम प्रोजेक्ट है गौशालाओं का संरक्षण और गौवंशों का संरक्षण, लेकिन उसके बावजूद भी अधिकारी इस पर पूरी तरह से पानी फेर रहे हैं, पलीता लगा रहे हैं। गौशालाओं में घुटनों तक पानी भरा हुआ है, जिसकी वजह से नदी नालों का पानी अब जो गाय के लिए पीने का पानी रखा जाता है उसमें मिक्स हो रहा है और वही पानी गौवंश पी रहे हैं, जिसकी वजह से उनकी जान जा रही है।
देखिए, यहाँ की गौशाला में जो दिक्कतें थोड़ी सी ये कि गौशाला ये लो लैंड पे है, तो लो लैंड की वजह से यहाँ पानी की एक समस्या है, पानी भरा हो रहा है, तो गाय कई बार वही पानी गंदा पी लेती हैं। तो इसमें हम लोगों ने ये निर्णय लिया है कि यहाँ पे ड्रम रखवाते हैं जब तक ये पानी की समस्या है, और गंदे पानी को बैरिकेड करा देते हैं। और जो यहाँ पे साफ जो बगल में ही यहाँ खाद के गड्ढे बनाए गए डिजाइन में, तो इनकी पूरी गोबर की खाद यहाँ से शिफ्ट करा देते हैं, तो सफाई हो जाएगी। और इनका हम लोग हैं यहाँ पे, देखिए बी डी ओ साहब हैं हमारे साथ में, और ये पशु चिकित्सा अधिकारी महोदय हैं, तो ये अपना ऑब्जर्व करेंगे कि किसी को बीमारी है, कोई गाय बूढ़ी है, उसको दवा के लिए। और यहाँ पे ये ए, कल हम लोग अभियान चलाएंगे सफाई का सबसे पहले, और बैरिकेड करेंगे गंदा पानी जो उधर गाय कम से कम जाए, जो उनके लिए पी के बीमार पड़ते हैं।
ज्यादा अपडेट के लिए मेरे सहयोगी अमित लाल मेरे साथ फोन लाइन पर जुड़ गए हैं बस्ती से। अमित, गौ संरक्षण को लेकर लगातार ये कोशिश की जा रही है कि बेहतर से बेहतर सुविधाएं जो हैं इन पशुओं को दी जाए, लेकिन उसके बावजूद भी ऐसा नहीं हो रहा है। आखिर कमी किसकी है, लापरवाही किसकी है?
जी काजल जी, सबसे बड़ी लापरवाही ये बस्ती जनपद के जो उच्च अधिकारी हैं और जो गौशाला में रहते हैं कर्मचारियों को कहीं ना कहीं लापरवाही देखी जा रही है, क्योंकि ये उच्च अधिकारी अगर गौशाला का मॉनिटरिंग करते तो शायद जो गंदा पानी पीने से चार गायों की मौत हुई और वहां जो गायें लगभग ढाई सौ गायें वहां पे हैं और उनके अंदर बीमारी फैल गई है, हैं, ऐसे कहीं ना कहीं अधिकारियों की लापरवाही के वजह से इतना बड़ा घटना घटित हो रही है।
देखिए, हमें देखा जाए तो लगातार गौ संरक्षण को लेकर, गौवंशों की देखरेख को लेकर, उनके खाने पीने की व्यवस्था को लेकर सरकार की ओर से पैसे भी दिए जाते हैं और यहाँ पर अधिकारियों को ये निर्देश दिए जाते हैं कि वो इस ओर पूरी तरह से ध्यान दें। यहाँ पर क्या गंदा पानी कैसे पहुंचा, कई जगह से ऐसी भी तस्वीरें सामने आई थी और बस्ती की मैं बात कर लूं, बस्ती से भी ऐसी तस्वीरें सामने आई थी जहां पर सूखा भूसा खाने से, सड़ा हुआ भूसा खाने से गौवंशों की जान चली गई और अब गंदा पानी पीने से गौवंशों की जान गई है। तो आखिर क्या समझा जाए कि पूरी तरह से लापरवाही दिखाई दे रही है?
जी, पूरी तरह से प्रदेश के मुख्यमंत्री के सख्त आदेश के बावजूद भी गायों को शुद्ध चारा, भूसा और कर्मचारी भी गौशालाओं में लगाए गए हैं कि उनकी देख रेख अच्छी हो। पशु डॉक्टर की डॉक्टरों को हर हफ्ते जाकर निरीक्षण करना रहता है कि पशुओं की तबीयत कैसी है, गड़बड़ तो नहीं है।
हम्म
कहीं ना कहीं कर्मचारियों की लापरवाही से पूरे गौशाला में जो गोबर है, गोबर का गंदा पानी पीने की वजह से चार गायों की मौत हुई है और वहां गंदा पानी बरसात की वजह से भर गया था, जिसके वजह से वहां साफ सफाई नहीं की गई और वो बीमारी में तब्दील हो गए गायें सब।
बिल्कुल, बहुत शुक्रिया तमाम जानकारी पहुंचाने के लिए। तो तस्वीरें आप देख रहे हैं बस्ती के तस्वीरें, गौशालाओं में पानी भरा हुआ है और भारी बरसात की वजह से जो नदी नालों का पानी है वो गायों के लिए जो पीने का पानी रखा जाता है उसमें मिल रहा है, जिसकी वजह से ये गंदा पानी गाय पी रही है, गौवंश पी रहे हैं, जिसकी वजह से जान भी जा रही है। अगर चिकित्सकों की बात की जाए तो चिकित्सक साफ तौर पर ये कह रहे हैं कि गंदगी की वजह से ही गौवंशों की जान जा रही है। कई बार उनका जो भूसा होता है वो पूरी तरह से सड़ चुका होता है, उसके बावजूद भी वही भूसा उनके चारे के लिए डाल दिया जाता है, वही खाकर उनकी जान चली जाती है। यानी ये कहा जा सकता है कि इस ड्रीम प्रोजेक्ट पर अधिकारी पूरी तरह से लापरवाह हैं और इसी लापरवाही के चलते गौवंशों की जान जा रही है। वहीं गाजियाबाद के खौड़ा के मंगल बाजार में उस वक्त हड़कंप मच गया जब मंगल बाजार के गज्जी गेट पर एक तीन साल का बच्चा नाले में गिर गया। वहीं घटना की जानकारी मिलते ही थाना प्रभारी मोहम्मद असलम और नगर पालिका अध्यक्ष रीना भाटी टीम सहित मौके पर पहुंचे और बच्चे की तलाश में जुट गए, जिसके बाद काफी मशक्कत के बाद बच्चे को ढूंढकर निकाला गया, पर तब तक उसकी मौत हो चुकी थी। मामले में नगर पालिका अध्यक्ष रीना भाटी ने पीड़ित परिवार को उचित मुआवजा दिलाने की बात कही है, पर ऐसे में सवाल ये उठता है कि नगर पालिका की लापरवाही से हुई मौत में उचित मुआवजा दिलाकर क्या नगर पालिका की लापरवाही पर पर्दा डालने की कोशिश की जा रही है? ऐसे तमाम सवाल उठ रहे हैं। गाजियाबाद की तस्वीरें जहां पर नाले में गिरकर एक मासूम बच्चे की जान चली गई है। मौके पर नगरपालिका अध्यक्ष पहुंची हैं। हालांकि आसपास के लोगों ने काफी ज्यादा गुस्सा दिखाया, आक्रोशित वो नजर आए, जिसके बाद रीना भाटी जो कि नगर पालिका अध्यक्ष हैं वो कहती हुई नजर आई हैं कि पीड़ित परिवार को उचित मुआवजा दिया जाएगा। लेकिन सवाल ये है कि बरसाती मौसम है, बरसाती मौसम में नदी नाले उफान पर होते हैं और अगर बात की जाए तो कई रोड ऐसे हैं, कई सड़कें ऐसी हैं जिनके जो गटर्स हैं उनके ढक्कन खुले रहते हैं, मासूम बच्चे उनमें गिर जाते हैं और गिरकर मौत हो जाती है। ऐसा ही मामला सामने आया है। लेकिन यहाँ पर नगर पालिका अध्यक्ष सिर्फ और सिर्फ अपनी लापरवाही पर मुआवजे का पर्दा डालने की कोशिश कर रही हैं। गाजियाबाद की तस्वीरें आप देख सकते हैं, सी सी टी वी में मासूम बच्चा जो है वो दिखाई दे रहा है। वो यहां से निकलता है लेकिन अचानक खेलते खेलते वो नाले में गिर जाता है। नाले में गिरने से मासूम बच्चे की मौत हो गई है। परिजनों का भी रो रो कर बुरा हाल है।
देखिए, एक घंटे पहले सूचना मिली मेरे को कि अ, नाले में एक दो से ढाई साल के बच्चे अ, पैर स्लिप होने की वजह से नाले में गिरने की आशंका बताई है, क्योंकि उसके साथ में एक उसका छोटा भाई था। उसने अपने परिजनों को बताया कि इस तरीके से भाई नाले में गिर गया है, लेकिन हमें अभी सही तरीके से पूरा कंफर्म नहीं है। मैंने अपनी पूरी टीम को, वैसे ये दिल्ली का नाला है, लेकिन खोड़ा की पूरी टीम और प्रशासन सभी यहाँ मौजूद है और पूरा प्रयास करा जा रहा है कि नाले के अंदर गोताखोर भी हम लोगों ने छोड़े हैं, और लेकिन सात फीट का गहरा नाला है और उसे खाली करने का प्रयास किया जा रहा है। उसके बाद देखते हैं कि बच्चा नाले में ही गिरा है, लेकिन अभी सही तरीके से मुझे कंफर्म नहीं है।
और इसी खबर पर ज्यादा अपडेट के लिए मेरे सहयोगी जितेंद्र भाटी मेरे साथ फोन लाइन पर जुड़ गए हैं गाजियाबाद से। जितेंद्र, क्या कुछ जानकारी मिल रही है? नगर पालिका ये कहती हुई नजर आ रही है कि हम उचित मुआवजा पीड़ित परिवार को दिलाएंगे, लेकिन अपनी जो करनी है, जो कथनी है, उस पर पर्दा जरूर डालेंगे।
देखिए पारुल, ये कहना बिल्कुल ठीक है, एक मासूम की जान गई है। तीन साल का बच्चा था, ये अपने घर से दही लेने के लिए निकला था अपनी बुआ के लड़के के साथ में। सी सी टी वी भी एक आ, मिला है, उसमें साफ तौर पर देखा जा सकता है दो बच्चे दुकान की तरफ बढ़ रहे हैं, जबकि जो बड़ा बच्चा है वो लगातार छोटे बच्चे के नाले में गिर जाने के बाद ये आस पड़ोस में आवाज लगा रहा है कि मेरा भाई नाले में गिर गया। अब ऐसे में उस बच्चे को जब तक तलाशा जाता तब तक वो बच्चा बहकर आगे निकल गया था।
हम्म
नगर पालिका की टीम पूरी तरीके से एक्टिव हो गई थी। आपको बता दें कि नगर पालिका की इसमें गलती नहीं है, क्योंकि वो नाला जो है दिल्ली सरकार के अधीन में आता है और दिल्ली सरकार को कई बार नगर पालिका ने बाकायदा लिख के दिया है कि इस नाले को पूरी तरीके से ढक दिया जाए जिससे कि कोई घटना ना घटे।
हम्म
और अब एक मासूम बच्चे की जान गई है, जिससे पूरे इलाके में सनसनी का माहौल है, गमगीन माहौल है, क्योंकि सभी ये है इस बात को लेकर हैरान है कहीं उनके बच्चे के साथ कोई घटना न घट जाए, क्योंकि वहां पर वो नाला काफी बड़ा है और खुला हुआ नाला है। ऐसे में दिल्ली सरकार को जाहिर तौर पर
जितेंद्र जितेंद्र यहाँ मैं ये आपसे पूछना चाहूंगी कि, कि मासूम बच्चे की जान चली गई है, लेकिन यहाँ नगर पालिका जो गाजियाबाद की है वो ये कहती हुई नजर आ रही है कि जो नाला है वो दिल्ली सरकार के उसमें आता है। देखिए, एक मासूम की जान चली गई है और यहाँ लड़ाई इस चीज की हो रही है कि हम पर बस को लाछन ना लगे।
देखिए, ये कहना बिल्कुल ठीक है। हालांकि जिस तरीके से इस नाले के बारे में कहा गया है, आपको बता दें ये नाला दिल्ली आ, सरकार दिल्ली से ही आ रहा है ये नाला, और दिल्ली का ही नाला कहलाता है, क्योंकि पहले इसमें एम सी डी ही काम किया करती थी, लेकिन एम सी डी ने इसको नाले को पूरी तरीके से खोल के डाल दिया है वहां पर। और पहले ये नाला इसको बंद करने की कवायद तेज की गई थी एम सी डी की तरफ से, दिल्ली सरकार की तरफ से, लेकिन अब इस नाले की तरफ पूरी देखरेख नहीं की जाती है।
हम्म
कुल मिलाकर नाले की हालत बिल्कुल खराब हो चुकी है। यहाँ पर एक बच्चे की मौत हुई है, तीन साल का बच्चा इसमें डूब गया है और जब तक एन डी आर एफ की टीम और तमाम टीमें रेस्क्यू ऑपरेशंस करती तब तक बच्चे की मौत हो चुकी थी।
हम्म
फिलहाल बच्चे के शव को नाले से निकाल लिया गया है, उसे अस्पताल में ले जाया गया जहां डॉक्टरों ने उसे मृत घोषित कर दिया।
क्या अब आगे कोई एक्शन लिया जाएगा या फिर लड़ाई होती रहेगी कि नाला जो है वो गाजियाबाद क्षेत्र में आता है या दिल्ली में आता है?
बिल्कुल पारुल, ये कहना ठीक है कि ये लड़ाई करने का समय नहीं है। अभी एक परिवार का जो चिराग है वो बुझ गया है, मासूम बच्चे की मौत हुई है, तो ऐसे में नगर पालिका अध्यक्ष जो है रीना भाटी, उन्होंने कहा है कि उचित मुआवजा की मांग की जाएगी, उचित मुआवजा दिलवाया जाएगा। हालांकि अब कब तक वो उचित मुआवजा दिलवाया जाएगा ये देखने वाली बात होगी। फिलहाल गमगीन माहौल है और इलाके के लोगों में सनसनी का माहौल है, क्योंकि वो नहीं चाहते कि उस नाले के आसपास से होकर उनका बच्चा गुजरे, ऐसे में कहीं उनके बच्चे की जान जोखिम में ना पड़ जाए। जी।
बिल्कुल, बहुत शुक्रिया तमाम जानकारी पहुंचाने के लिए जितेंद्र। तो नगरपालिका की लापरवाही की वजह से बच्चे की जान चली गई, ऐसा लोग आरोप लगा रहे हैं। लेकिन अगर गाजियाबाद की नगरपालिका की बात की जाए, वो साफ तौर पर यह कह रही है कि जो नाला है वो दिल्ली की तरफ से आ रहा है। ऐसे में यहाँ गलती सिर्फ और सिर्फ दिल्ली सरकार की है, क्योंकि नाले को ढका नहीं जा रहा है। आसपास के लोग कई बार शिकायत कर चुके हैं, लेकिन सवाल ये उठता है कि एक मासूम की जान चली गई है, उसको नजरअंदाज करके यहाँ पर सिर्फ ये लड़ाई लड़ी जा रही है कि ये जो नाला है वो गाजियाबाद में आता है या दिल्ली में आता है। रामपुर से डी एम ए शिक्षक का छात्रा के साथ अमर्यादित व्यवहार करने का एक वीडियो सामने आया। ये वीडियो पांच सितंबर का बताया जा रहा है। वीडियो में शिक्षक जबरन छात्रा को केक खिलाते, छात्रा के साथ गालों पर केक लगाते और ये कहता हुआ नजर आ रहा है कि देखो कोई आया बचाने, कोई आया बचाने। मामले का वीडियो सोशल मीडिया पर जमकर वायरल हो रहा है। वहीं वीडियो वायरल होने के बाद प्रधानाचार्य ने आरोपी शिक्षक आलोक सक्सेना को सस्पेंड कर दिया। साथ ही सिविल लाइन पुलिस द्वारा आरोपी टीचर को हिरासत में ले लिया गया है। ये तस्वीरें आप देख सकते हैं, रामपुर के दयावती मोदी एकेडमी स्कूल का ये पूरा मामला है, जहां पर एक शिक्षक एक छात्र को जबरन केक लगा रहा है। पांच सितंबर शिक्षक दिवस की ये पूरी घटना है, जिस दिन जहां पर शिक्षकों को सम्मानित किया जा रहा था, शिक्षकों को पूजा जा रहा था, वहां पर ये शर्मनाक तस्वीरें सामने आई है। अपनी मर्यादा यहां पर शिक्षक भूलते हुए नजर आ रहे हैं। ये वीडियो तेजी के साथ सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा है। फिलहाल इस पूरे मामले में प्रिंसिपल ने एक्शन लिया है और शिक्षक को निलंबित कर दिया है।
और इसी के साथ फिलहाल खबरों में इतना ही। बाकी खबरों के लिए आप बने रहिए News World India के साथ।